यात्रीगण कृपया ध्यान दें।
जय हिंद, मैं राहुल पांडे वेलकम करता हूं आपके अपने rail reporting channel rail fan vlogs पर। दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से जो सीतापुर जंक्शन से परसेंडी रेलवे स्टेशन के बीच में 16 नवंबर से लगा करके 24 नवंबर के बीच में मेगा ब्लॉक लिया गया है, तो उसकी एक्सक्लूसिव कवरेज आप सभी को हम अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से दिखाएंगे। दोस्तों, आज हम सीतापुर जंक्शन रेलवे स्टेशन पर मेगा ब्लॉक की कवरेज करने के लिए जीरो चौवन नब्बे लखनऊ सीतापुर स्पेशल ट्रेन से गए थे और साथ में हमारे साथ रतन सर, जिनके चैनल का नाम है ट्रेन्स एंड ट्रैवल, तो रतन सर भी हमारे साथ गए थे। तो दोस्तों, आप सभी को हम आज की इस वीडियो में सीतापुर से परसेंडी के बीच में जो मेगा ब्लॉक लिया गया है उसमें क्या-क्या कार्य चल रहा है उसकी कवरेज हम आप सभी को सीतापुर से टप्पा खजुरिया रेलवे स्टेशन के बीच में दिखाएंगे। तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। दोस्तों, आप सभी को बता, ये जो लखनऊ सीतापुर स्पेशल ट्रेन आप सभी को सीतापुर जंक्शन के आउटर पर खड़ी हुई दिखाई दे रही है, तो ये ट्रेन दोस्तों सीतापुर के आउटर पर ही रुक गई थी। दोस्तों, इसको सिग्नल नहीं मिला था, इसके कारण ये जो ट्रेन है इसको यहीं पर रोक दिया और उसके बाद जब सिग्नल मिला तो ये ट्रेन सीतापुर की दिशा में गई। दोस्तों, आप सभी को बता दें, इस ट्रेन को पहली बार सीतापुर जंक्शन रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म नंबर वन पर लिया गया है। और जो दोस्तों तीन नंबर, चार नंबर और पाँच और छः नंबर है, इस पर दोस्तों आज कोई भी ट्रेन या कोई भी मालगाड़ी खड़ी हुई मुझे नहीं दिखाई दी। तो दोस्तों, हम सीतापुर जंक्शन के आउटर पर खड़े हुए हैं और जो ट्रेन है वो चल चुकी है सीतापुर की दिशा में। सामने आप सभी को स्टॉपर नई वाली लाइन में लगा हुआ दिखाई दे रहा होगा। दोस्तों, ये जो नई वाली लाइन है, यहाँ पर दो तीन जगह सीतापुर के आउटर पर स्टॉपर लगा है, तो इस स्टॉपर को हटाया जाएगा। और आप सभी को दोस्तों बता दें, 24 नवंबर 2021 को सीतापुर से परसेंडी के बीच में जो नई रेल लाइन बिछाई गई है, एनी सर्कल CRS करेंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे उससे पहले क्या-क्या तैयारियां चल रही हैं, तो आप लोग वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों। और हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग हमारी ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube channel rail fan vlogs को सब्सक्राइब करके साथ ही में बेल आइकन को दबा लीजिए। दोस्तों, आप सभी को सामने स्टॉपर लगा हुआ दिखाई दे रहा होगा। दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं जो बैलास्ट है नई रेल लाइन पर, वो काफ़ी ज़्यादा फिल कर दिया गया है। आप सभी को दिखाई दे रहा होगा और दूर दूर तक आप सभी को स्टॉपर भी नज़र आ रहे होंगे। देख सकते हैं यहाँ भी आप सभी को स्टॉपर नज़र आ रहा है। ये दोस्तों CRS से पहले हटा लिया जाएगा, क्योंकि दोस्तों आप सभी को बता दें जो हमारे CRS साहब होते हैं उनको कोई भी अगर खामियां मिलती हैं तो जो CRS है वो दोस्तों टल सकता है। तो इसीलिए यहाँ पर जो स्टॉपर लगाया गया है इसको CRS से पहले हटा लिया जाएगा। दोस्तों हम नई वाली रेल लाइन पर चल रहे हैं और आप सभी को मेरे सामने रतन सर भी दिखाई दे रहे होंगे। दोस्तों हम और रतन सर लखनऊ से सीतापुर के बीच में, ये जो सीतापुर जंक्शन से परसेंडी के बीच में मेगा ब्लॉक लिया गया है, इसकी कवरेज करने के लिए आए थे। तो दोस्तों आप सभी के लिए मैंने बहुत ही मेहनत की है, आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर जो मास्ट हैं उनमें पेंटिंग का काम जो है वो कर लिया गया है। काफ़ी शानदार दृश्य हम आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से दिखा रहे हैं। दोस्तों सामने आप सभी को लखनऊ की दिशा से आती हुई लूप लाइन दिखाई दे रही होगी। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर किस तरीके से पेंटिंग का काम कर लिया गया है और यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बैलास्ट भी फिल कर दिया गया है। दोस्तों ये जो कर्व आप सभी को दिखाई दे रहा है ये सीतापुर जंक्शन रेलवे स्टेशन के आउटर पर है। दोस्तों यहाँ से हम 300-400 मीटर के आसपास जब आगे की दिशा में बढ़ेंगे तो आप सभी को हम दिखाएंगे अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से कि किस तरीके से ट्रैक जोड़ने का काम और जो कैंची पॉइंट होती है उसके बनाने का काम बहुत तेज़ी से चल रहा है। कम से कम दोस्तों दो ढाई सौ आस पास के करीब में लेबल लगी हुई है। तो आप लोग वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। हम आप सभी के लिए दोस्तों बहुत ही मेहनत करके आप सभी को इस वीडियो को दिखा रहे हैं। और दोस्तों इस वीडियो को जब मैं शूट कर रहा था तो वीडियो बनाने के लिए परमिशन भी लेनी पड़ी थी, तो आप लोग समझ सकते हैं। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर कर वाला ट्रैक आप सभी को दिखाई दे रहा है। यह जो दिशा आप सभी को दिखाई दे रही है ये टप्पा खजुरिया और परसेंडी की दिशा हो जाएगी। दोस्तों अभी हम आप सभी को टप्पा खजुरिया रेलवे स्टेशन के आउटर पर ले चलेंगे, वहाँ पर भी दिखाएंगे कि क्या-क्या कार्य हो रहा है। देख सकते हैं दोस्तों कि किस तरीके से यहाँ पर जो दोहरीकरण वाली लाइन बिछाई गई है उसके ऊपर वायरिंग की गई है। दोस्तों आप सभी को बता दें जब CRS होगा सीतापुर से परसेंडी के बीच में तो उसकी भी कवरेज हम आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से दिखाएंगे। अगर आप लोग हमें उसकी वीडियो बना करके भेजना चाहते हैं तो दोस्तों आप लोग भी हमें वीडियो बना करके भेज सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर आप सभी को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप लोग हमें वीडियो भेज सकते हैं। देख सकते हैं किस तरीके से यहां पर जो वायर है उसका मकड़ जाल फैला हुआ है। और दो दोस्तों दोहरीकरण लाइन में नए जंक्शन बॉक्स बनाए जाते हैं, वो भी आप सभी को लेफ्ट हैंड की तरफ नज़र आ रहे होंगे। सामने आप सभी को जंक्शन बॉक्स एक और नज़र आ रहा है। देख सकते हैं दोस्तों, वीडियो पर बने रहिए। आप सभी को हम पूरी वीडियो की कवरेज इस वीडियो के माध्यम से दिखाएंगे। दोस्तों वीडियो थोड़ा बड़ी हो जाएगी तो आप लोग वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। आप सभी को इस वीडियो में पूरी जानकारी पता चल जाएगी कि किस तरीके से मेगा ब्लॉक लिया जाता है और उसमें क्या-क्या कार्य होते हैं। यहाँ पर भी देख सकते हैं जो वायर होते हैं उनका मकड़ जाल फैला हुआ है। देख सकते हैं दोस्तों, आप सभी को नज़र आ रहा होगा और कर्व भी आप सभी को दिखाई दे रहा होगा। ये देख सकते हैं, यह sitapurjunction railway station की दिशा हो जाएगी। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर जो ट्रैक है उसको जोड़ा गया है। उसके बाद तो दोस्तों ग्रीस होती है उसको ट्रैक जॉइंट पर लगाया जाता है, जिससे कि वहाँ पर कोई दिक्कत ना हो, ट्रैक स्लिप ना करे। देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ से दोस्तों अब 300 मीटर के आसपास बचा हुआ है, जहाँ पर जोरों जोरों से ट्रैक लिंकिंग का काम और कैंची पॉइंट बनाने का काम किया जा रहा है। देख सकते हैं पेंटिंग का काम मास्ट के नीचे कर लिया गया है। दोस्तों जिस सेक्शन पर भी CRS होता है तो वहाँ पर पेंटिंग का काम और जो भी छोटे-मोटे कार्य होते हैं वो कंप्लीट कर लिए जाते हैं। वैसे यहाँ पर भी हुआ है, कार्य जो है पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिए गए हैं। सिर्फ मेगा ब्लॉक में जो ट्रैक लिंकिंग का काम होता है वो सिर्फ बाकी है, तो उसको दोस्तों बहुत तेज़ी से किया जा रहा है। आप लोग वीडियो पर बने रहिए, मैं आप सभी को उसकी पूरी कवरेज हम यूट्यूब चैनल के माध्यम से दिखाएंगे। देख सकते हैं यहाँ पर भी आप सभी को वायर नज़र आ रहे होंगे और काफ़ी अच्छा दृश्य भी आप सभी को लग रहा होगा। देख सकते हैं दोस्तों। दोस्तों ये जो मील है, इस मील के पास हम आ चुके हैं। ये दोस्तों सीतापुर से जब आप परसेंडी रेलवे स्टेशन की दिशा में बढ़ेंगे या टप्पा खजुरिया रेलवे स्टेशन की दिशा में बढ़ेंगे तो सीतापुर से सौ डेढ़ सौ मीटर आगे आउटर की दिशा में पड़ जाता है। दिखाई आप सभी को दे रहा होगा। दोस्तों इस मील के आगे कार्य बहुत तेज़ी गति से चल रहा है। आप लोग ज़रूर हमारे साथ बने रहिए, आप सभी को हम दिखाएंगे। यहाँ पर बैलास्ट देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा मात्रा में फिल कर दिया गया है और जो ट्रैक पैकिंग मशीन है उसने सीतापुर जंक्शन से परसेंडी के बीच में ट्रैक पैकिंग का कार्य भी पूरा ख़त्म कर लिया है। दोस्तों, आप सभी को बता दें जो सीतापुर से परसेंडी के बीच में मेगा ब्लॉक लिया गया है, इसमें दोस्तों काफ़ी ज़्यादा लेबर आई है और जो कार्य है दोस्तों ये काफ़ी तेज़ी से किया जा रहा है। दोस्तों, आप लोग हमारे साथ ज़रूर बने रहिएगा। आप सभी को हम इसकी पूरी कवरेज अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से दिखाएंगे। दोस्तों, आप सभी के लिए मैं बहुत ही मेहनत कर रहा हूं, तो आप लोग वीडियो पर ज़रूर बने रहिएगा। और जो लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग हमारी ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube channel rail fan vlogs को सब्सक्राइब करके साथ ही में बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे कि जब मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं वो आप सभी लोगों से मिस ना हो। दोस्तों, यहां पर भी देख सकते हैं पेंटिंग का काम कर लिया गया है और जो जंक्शन बॉक्स पर नंबरिंग होती है वो भी दोस्तों कर दी गई है। आप सभी को नंबर भी यहाँ पर जंक्शन बॉक्स पर लिखे हुए नज़र आ रहे होंगे। और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं आप सभी को कर्व भी दिख रहा होगा। दोस्तों, यहाँ से हम जब 50 मीटर आगे बढ़ेंगे तो आप सभी को दोस्तों एक लाल कपड़ा लगा हुआ दिखाई दे रहा होगा। और दोस्तों, जो ट्रेन संचालन है सीतापुर से बुढ़वल के बीच में वो पूरी तरीके से बंद है। देख सकते हैं ये दिशा दोस्तों sitapurjunction रेलवे स्टेशन की हो जाएगी। और ये हमारे दाहिने हाथ की तरफ डबल लाइन का नया ट्रैक आया हुआ है और ये जिस ट्रैक पर हम खड़े हुए हैं इस ट्रैक पर दोस्तों ट्रेनों का संचालन होता है। सामने आप सभी को रेड कपड़ा नज़र आ रहा होगा। दोस्तों, जो ट्रेन संचालन है वो बंद है आज के समय में, देख सकते हैं। और ये जो ट्रैक दोस्तों आप सभी को दाहिने हाथ की तरफ दिखाई दे रहा है ये डबल लाइन वाला ट्रैक है। दोस्तों, इस ट्रैक को जो ये वाला ट्रैक है इसमें लिंक किया जाएगा और बाएं हाथ की तरफ जो आप सभी को ट्रैक दिखाई दे रहा है दोस्तों उसको आगे खिसका कर जिस ट्रैक पर ट्रेन चलती हैं इस ट्रैक से लिंक किया जाएगा। दोस्तों, हम बिल्कुल नज़दीक आ चुके हैं जहां पर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में लेबर लगी हुई है और ट्रैक लिंकिंग का कार्य और जो जॉइंट होते हैं उनके बनाने का काम और साथ ही में दोस्तों जो कैंची पॉइंट होती है उसको भी वहां पर बनाया जा रहा है। आप सभी को हम दिखाएंगे। बिल्कुल हम दोस्तों नज़दीक पहुंच चुके हैं, देख सकते हैं आप सभी को यहीं से नज़र आ रहा होगा। और यहाँ पर दोस्तों जनरेटर रखा हुआ है, रात में भी काम यहाँ पर किया जाता है। तो आप लोग समझ सकते हैं जो दोस्तों 24 तारीख को डेट रखी गई है सीतापुर जंक्शन से परसेंडी के बीच में, तो आप लोग मान के चल सकते हैं इस कार्य को दोस्तों 23 तारीख को ही समाप्त कर दिया जाएगा। क्योंकि दोस्तों जब मैं इसकी कवरेज करने के लिए आया था तो दोस्तों मुझे काफ़ी ज़्यादा सीतापुर से टप्पा खजुरिया के बीच में लेबर दिखी, तो मुझे अंदाज़ा लग गया है कि ये जो कार्य है ये 23 नवंबर को ही ख़त्म कर लिया जाएगा और उसके बाद 24 नवंबर को CRS करा करके ये जो दोहरीकरण वाली लाइन है, इस पर मालगाड़ियों का और ट्रेनों का संचालन शुरू कर दिया जाएगा। उसकी भी कवरेज हम आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से दिखाएँगे। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आप सभी को लेबर नज़र आ रही होगी। अभी हम आप सभी को पास में ले करके चलेंगे और आप सभी को दिखाएँगे कि किस तरीके से ये कार्य किया जा रहा है। दोस्तों, ये वीडियो मैंने बहुत ही मेहनत से बनाई है, आप लोग वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों, आप सभी को बता दें, इस कार में एक जेसीबी मशीन और एक हाइड्रा मशीन काम कर रही हैं, उसको भी हम आप सभी को दिखाएंगे। अभी आप सभी को पास में ले करके चलते हैं, आप लोग वीडियो पर बने रहिए। देख सकते हैं दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा मात्रा में यहाँ पर लेबर लगी हुई है और आप सभी को सामने मलहुई क्रॉसिंग और फ्लाईओवर ब्रिज भी दिखाई दे रहा है। दोस्तों, आप लोग वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। देख सकते हैं यहाँ पर कितनी ज़्यादा मात्रा में लेबर नज़र आ रही है। और दोस्तों बता दें, जब सीतापुर जंक्शन से परसेंडी के बीच में डबल लाइन का CRS स्पीड ट्रायल करवाया जाएगा तो उसकी भी कवरेज हम आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से दिखाएंगे। और देख सकते हैं यहाँ पर लाल झंडी लगा दी गई है, जिससे कि कोई मालगाड़ी और कोई भी ट्रेन यहाँ पर ना आए। और दोस्तों, जो सीतापुर से गोंडा पैसेंजर चलती है वो भी दोस्तों आज रद्द है। देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में लेबर आप सभी को नज़र आ रही होगी। अभी आप सभी को हम पास में ले करके इसका पूरा व्यू दिखाते हैं कि किस तरीके से काम किया जा रहा। यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं, ट्रैक को जोड़ने के बाद जो थ्रेसिंग होती है ट्रैक की, वो यहाँ पर की जा रही है। आप सभी को मशीन काम करते हुए नज़र आ रही होगी। और यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा मात्रा में मशीनें रखी हुई हैं। बिल्डिंग का काम भी यहाँ पर किया जा रहा है। देख सकते हैं दोस्तों, बहुत बड़ी कवरेज हम आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से दिखा रहे हैं। और सामने बहुत तेज़ी गति से काम किया जा रहा है ट्रैक लिंकिंग का और जो जॉइंट होते हैं उनके बनाने का। और दोस्तों साथ ही में जो कैंची पॉइंट होती है उसके रखने का काम यहाँ पर किया जा रहा है। और आप सभी को दोस्तों सामने जेसीबी मशीन खड़ी हुई नज़र आ रही है। दोस्तों यहाँ पर रातों में भी काम लाइट लगा करके किया जा रहा है। तो दोस्तों आप लोग समझ सकते हैं, जो सीतापुर से परसेंडी के बीच में 24 नवंबर को CRS स्पीड ट्रायल करवाया जाएगा, उससे पहले ही ये लोग इस कार्य को समाप्त कर देंगे। देख सकते हैं दोस्तों।
दोस्तों, जब आप लोग मलहुई क्रॉसिंग से आगे बढ़ेंगे टप्पा खजुरिया की दिशा में तो ये क्रॉसिंग पड़ जाएगी। दोस्तों, आपको मेरे सामने दाएँ हाथ की तरफ ये जो ट्रैक दिखाई दे रहा है, ये नया वाला ट्रैक है। इसी ट्रैक से दोस्तों 24 नवंबर को CRS स्पीड ट्रायल होगा। देख सकते हैं यहाँ पर हम दोस्तों क्रॉसिंग पर खड़े हुए हैं और आप सभी को यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा जो क्रॉसिंग है, यहाँ पर डामर बिछा करके फिर उसके बाद CRS होगा। 24 नवंबर को जब CRS करवाया जाएगा उससे पहले ही इस कार्य को यहाँ पर भी दोस्तों समाप्त कर लिया जाएगा। और ये दिशा जो आप सभी को दिखाई दे रही है, ये sitapurjunction रेलवे स्टेशन की हो जाएगी। यहाँ पर भी देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा मात्रा में मकड़ जाल फैला हुआ है, आप सभी को नज़र आ रहा होगा। दोस्तों, हम इस वक्त टप्पा खजुरिया रेलवे स्टेशन के आउटर पर आ चुके हैं और यहाँ भी देख सकते हैं दाहिने हाथ की तरफ लेबर काम करते हुए आप सभी को नज़र आ रही होगी और सामने आप सभी को ओएचई वैन दिखाई दे रही होगी। दोस्तों, इस पर जो आरवीएनएल के लोग हैं वो चढ़ करके जो ओएचई लाइन सीतापुर से परसेंडी के बीच में बिछाई गई है उसको चेक कर रहे हैं कि कहीं कोई दिक्कत या कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। दोस्तों, अगर कोई दिक्कत या प्रॉब्लम होती है तो उसको CRS से पहले ही ठीक कर लिया जाएगा, क्योंकि आप सभी को बता दें जो CRS साहब आते हैं उनको CRS में कोई भी खामियां नहीं मिलनी चाहिए। उससे पहले इस कार्य को यहाँ पर किया जा रहा है और देख सकते हैं क्रॉसिंग भी बंद है और कार्य काफ़ी तेज़ी गति से क्रॉसिंग पर भी हो रहा है। देख सकते हैं दोस्तों, आप लोग वीडियो पर ज़रूर बने रहिएगा। आप सभी के लिए मैंने बहुत ही मेहनत करके ये वीडियो बनाई है। देख सकते हैं यहाँ पर क्रॉसिंग बंद है और कार्य काफ़ी तेज़ी गति से चल रहा है, देख सकते हैं। और वो ओएचई वैन भी आप सभी को नज़र आ रही होगी और ओएचई वैन के बैक साइड से लोग निकल रहे हैं क्योंकि यहाँ पर क्रॉसिंग बंद है तो कोई रास्ता नहीं है, इसलिए ओ एच ई वन के बैक साइड से लोग निकल रहे हैं। देख सकते हैं दोस्तों, आप सभी को नज़र आ रहा होगा, मैंने जूम करके आप सभी को अभी दिखाया भी है। और यहाँ पर भी ट्रैक लिंकिंग का कार्य और कैंची पॉइंट बनाने का कार्य काफ़ी तेज़ी गति से किया जा रहा है और ओ एच ई वन के ऊपर आरवीएनएल के लोग चढ़ करके वायर को ठीक कर रहे हैं। देख सकते हैं दोस्तों। दोस्तों आप सभी को बता दें, ये जो वीडियो मैंने बनाई है, ये video Sitapur junction railway station से लगा करके टप्पा खजुरिया रेलवे स्टेशन के बीच में बनाई है। उम्मीद है आप सभी को ये मेगा ब्लॉक की वीडियो पसंद आएगी।
सारी चीज़ें सूचना रेलवे से बता रहे हैं। तो बीस का तापमान की
ये देख सकते हैं क्रॉसिंग बंद है और लोग दोस्तों क्रॉसिंग के नीचे से निकल रहे हैं, आप सभी को दिखाई दे रहा है,
बहुत सारे पूर्व में हमने आपको सीतापुर से वीडियो दिखाया, वहाँ पर कार्य चल रहा है और यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रॉसिंग को बंद करके यहाँ पर कार्य कर रही हैं।
देख सकते हैं। और आप सभी को बता दें दोस्तों, ये जो मेगा ब्लॉक लिया गया है, इसमें दोस्तों रेलवे का काफ़ी ज़्यादा खर्चा आया होगा, आप लोग समझ सकते हैं।
लेबर काफ़ी मात्रा में लगी है यहाँ पर भी। भला किया जा रहा क्रॉस कर रहे हैं
दोस्तों आप लोग हमें comment करके बताइएगा आप सभी को वीडियो कैसी लगी।
और कार्य चल रहा है।
देख सकते हैं दोस्तों ओ एच ई वैन आप सभी को नज़र आ रही होगी। और जो दोस्तों वायरिंग का कार्य है सीतापुर जंक्शन से परसेंडी रेलवे स्टेशन के बीच में, ये पूरी तरीके से कंप्लीट है दोस्तों। ट्रैक भी कंप्लीट है, मगर दोस्तों सीतापुर से परसेंडी के बीच में दो दो सौ ढाई ढाई सौ मीटर की जगह पे ट्रैक जोड़ना बाकी है। और दोस्तों जो कैंची पॉइंट होती है उसको बनाना बाकी है, इसीलिए दोस्तों मेगा ब्लॉक लिया गया है। तो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में यहाँ पर भी आप सभी को लेबर नज़र आ रही होगी। और जो ये क्रॉसिंग है यहाँ पर भी दोस्तों डामर डाल के इसको बनाया जाएगा रोड टाइप का। और ये जो दिशा है दोस्तों, ये दिशा टप्पा खजुरिया रेलवे स्टेशन की हो जाएगी। अभी हम आप सभी को कैमरा जूम करके टप्पा खजुरिया रेलवे स्टेशन का व्यू दिखाते हैं। यहाँ पर जो टप्पा खजुरिया रेलवे स्टेशन है, तो टप्पा खजुरिया रेलवे स्टेशन पर दोस्तों टेंट लगाई गई है। यहीं पर जो लेबर हैं वो खाना खाते पीते हैं और यहीं पर सोते रहते हैं। दोस्तों यहाँ पर रात में भी काम तेज़ी गति से किया जाता है। तो दोस्तों आप लोग समझ सकते हैं CRS से पहले इस कार्य को पूरी तरीके से कंप्लीट कर लिया जाएगा। ये लोग दोस्तों बोल रहे थे कि इस कार्य को तेईस नवंबर तक ही हम लोग कंप्लीट कर देंगे, क्योंकि दोस्तों आप सभी को मालूम होगा 24 नवंबर को सीतापुर जंक्शन से परसेंडी रेलवे स्टेशन के बीच में CRS स्पीड ट्रायल होगा। और सामने आप सभी को एक लेबर नज़र आ रहा होगा जो कि दोस्तों टप्पा खजुरिया रेलवे स्टेशन पर जो टेंट लगी है वहां से खाना लेकर के आ रहा है। ये जो दोस्तों लेबर लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं, इन लोगों का लंच का जो टाइम है वो हो चुका है। अब ये लोग खाना खाएंगे, उसके बाद फिर कार्य शुरू हो जाएगा तेजी गति से। देख सकते हैं यहाँ पर भी कार्य जो है वो बहुत तेजी गति से किया जा रहा है।
दोस्तों, आप सभी को बता दें, मैंने आप सभी को ये बहुत ही बड़ी कवरेज अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से दिखाई है और यहाँ पर देख सकते हैं बैलास्ट को खोद खोद करके हर जगह पर बिछाया जा रहा है। देख सकते हैं दोस्तों, आप सभी को नज़र आ रहा होगा। दोस्तों, आप लोग अगर हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आप सभी को हमारे YouTube channel rail fan vlogs पर इसी तरीके से और ट्रेन एक्शन की स्पीड वीडियो देखने को मिलेंगी। तो प्लीज़ आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर क्रॉसिंग बंद है और कार्य काफ़ी तेज़ी गति से कैंची पॉइंट बनाने का और ट्रैक लिंकिंग का कार्य हो रहा है। देख सकते हैं दोस्तों, आप सभी को बहुत जल्द हम सीतापुर जंक्शन से जो प्लेटफॉर्म नंबर छः की लूप लाइन है उसको लखीमपुर वाले लाइन से जोड़ा जाएगा। इसकी भी कवरेज हम अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से दिखाने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं बैलास्ट किस तरीके से डाला जा रहा है और जो ट्रैक के अंदर दोस्तों बजड़ी बैठ जाती है उसको ट्रैक से निकाला जा रहा है ताकि रेल संचालन में और जो CRS होगा उसमें कोई प्रॉब्लम ना आए। देख सकते हैं यहाँ पर आप सभी को नज़र आ रहा होगा दोस्तों। दोस्तों देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर बैलास्ट मकड़ जाल की तरह फैला हुआ है। इसको दोस्तों CRS से पहले सही कर लिया जाएगा। आप सभी को दोस्तों तेईस नवंबर तक सीतापुर से परसेंडी के बीच में जो इस तरीके का मकड़ जाल फैला हुआ है ये नज़र नहीं आएगा। पूरा कंप्लीट सेक्शन सीतापुर से परसेंडी के बीच में नज़र आएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा।